हेलो एवरीवन, आज है 21 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Brightcom Group के बारे में। साढ़े सात रुपये का ये शेयर है और आज हालांकि ट्रेडिंग नहीं हुई है इसकी, और इवन इसकी ट्रेडिंग हफ्ते में एक ही बार होती है, हर मंडे को ये ट्रेड होता है और ये आने वाले चार महीनों तक ऐसे ही चलता रहेगा। यहाँ पर अगर आप देखो तो पहले हर रोज़ पाँच पाँच परसेंट की गिरावट थी, हर रोज़ नहीं हर मंडे को, ठीक है, क्योंकि महीने में मतलब हफ्ते में एक ही बार हर मंडे को ही ये ट्रेड होता है। तो गिरावट आई पाँच पाँच परसेंट की, लेकिन पिछले दो मंडे से ये लगातार पाँच पाँच परसेंट की अपर सर्किट दिखा रहा है। इस कंपनी को लेकर अब बड़ी अपडेट आई है, इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में बात करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अब भी इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो एक महीने में जहाँ था वहीं पर आ गया, दो बार गिरावट आई, दो बार तेज़ी आ गई, तो जहाँ था वहीं पर है ये। लेकिन एक साल की अगर हम बात करें तो 68% तक का डाउनफॉल हम यहाँ पर देख रहे हैं और ये लगातार गिरा है। देखो बीच बीच में इसने अटेम्प्ट करे हैं, ऐसा नहीं कि अटेम्प्ट नहीं करा था इसने, जैसे कि तेरह रुपये से तेज़ी दिखाने की कोशिश करी, सोलह पर आया, वापस गिर कर आ गया ये नौ पर। वापस इसने लगातार चार दिनों तक पाँच पाँच परसेंट की अपर सर्किट लगाई थी और नौ रुपये से बारह रुपये पर गया था, फिर गिरावट शुरू हुई। और अगर आप देखोगे तो ये यहाँ पर साढ़े दस रुपये से लगातार गिरकर सात रुपये से भी नीचे चला गया था, लेकिन पिछले दो ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पर हमें पाँच पाँच परसेंट की तेज़ी देखने को मिल गई। कंपनी के फंडामेंटल्स काफ़ी ज़्यादा हिले हुए हैं, कंपनी के पीछे सेबी भी पड़ी हुई है, ईडी भी पड़ी हुई है, सब इनके पीछे पड़े हुए हैं, ठीक है, क्योंकि भैया कई सारे घोटाले की खबर है यहाँ पर। और ये वो कंपनी है जिसने पिछले तीन क्वार्टर के रिजल्ट्स ही पोस्ट नहीं करे हैं और यही वजह भी है कि उसके चलते इनकी जो ट्रेडिंग है जो हर रोज़ होनी चाहिए, जो बाकी शेयर्स की होती है, वो रोक दी गई है और हर हफ्ते में एक ही बार इनकी ट्रेडिंग होती है और छः महीने तक ये चीज़ चलने वाली है, जिनमें से ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि एक कि एक आध महीना दो महीना तो पूरा मतलब पूरे भी हो चुके हैं। देखते हैं कि क्या होगा बाद में। लेकिन जो बड़ी खबर निकल कर आई है वो इनके क्वार्टरली रिजल्ट से जुड़ी हुई है। देखिए, जहां लोग फाइनेंशियल ईयर 2025 के क्वार्टर वन के नंबर्स पोस्ट कर चुके हैं, इनके अभी पिछले फाइनेंशियल ईयर के क्वार्टर थ्री के नंबर नहीं आए हैं, ठीक है। जहां हर कोई क्वार्टर थ्री, फोर और इवन क्यू वन के भी नंबर प्रेजेंट कर चुके हैं, इनके अभी तक क्वार्टर थ्री के नंबर्स नहीं आए हैं और ये अभी और डिले हो सकते हैं क्योंकि भैया बोर्ड मीटिंग पोस्टपोन हो चुकी है, यहाँ पर बोर्ड मीटिंग पोस्टपोन हो चुकी है। देखिए यहाँ पर the Brightcom group share जो है वो वो करंटली सस्पेंडेड है इनकी ट्रेडिंग होने से बीएसई और, और एनएसई में, क्योंकि भैया due to the non compliance with the letter of the master circulation made on the announcement of Tuesday. तो यहाँ पर जो भैया इनकी जो नॉन कंप्लायंस के चलते इनकी ट्रेडिंग सस्पेंडेड कर दी गई है दोनों नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज दोनों से इनकी ट्रेडिंग सस्पेंड हो चुकी है। बस हफ्ते में एक बार ये ट्रेड होता है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बोर्ड की जो मीटिंग होने वाली थी, जो शेड्यूल थी 20 अगस्त को, इसको पोस्टपोन करके अब 24 अगस्त कर दी गई है। तो देखना इंटरेस्टिंग होगा कि भैया 24 अगस्त को जो मीटिंग होती है रिजल्ट्स कैसे आते हैं। Brightcom Group board was suppose to consider and approve the result for the quarter ended, जो कि दिसंबर के मतलब क्वार्टर थ्री के आने वाले थे इनके, along with the business matter during the non now postpone board meeting. लेकिन अब तो देखो तो भैया जो जो मीटिंग है वही यहाँ पर पोस्टपोन हो चुकी है, तो क्या ही होगा। On Sunday evening Brightcom share and investor presentation where the highlight is the it will apply for the revocation of its trading suspension. अभी देखो उनका ये कहना है कि देखो भैया हम जो ट्रेडिंग सस्पेंड है उसके लिए उसके खिलाफ हम अप्लाई ज़रूर करेंगे, देखते हैं कि शुरू हो पाती है कि नहीं। और यहाँ पर जैसे कि मैंने कहा Brightcom Group is yet to declare quart मतलब Q three and Q four results of financial years. इसके अलावा इसी फाइनेंशियल ईयर का क्यू वन का भी रिजल्ट इनको अभी तक पब्लिश नहीं हुआ है, ठीक है। It has shared no timeline as where they will the result will declare. अभी भी ऐसा बताया नहीं है कि भैया रिजल्ट कब डिक्लेयर होगा, कब डिक्लेयर होगा, अभी भी इन्होंने बताया नहीं है। और देखो रिजल्ट्स क्यों डिक्लेयर होना ज़रूरी है, क्योंकि भैया इन्होंने जो नंबर्स दिखाए थे ना इससे पहले के क्वार्टरों के, वो बहुत बड़े बड़े नंबर्स थे। रेवेन्यू इनका 1814 करोड़, प्रॉफिट इनका 350 करोड़, ऐसे ऐसे प्रॉफिट दिखाए थे इन्होंने। और बाद में जो एलिगेशंस लगे वो यही है कि भैया इन्होंने जो अपने प्रॉफिट्स है उनको बढ़ा चढ़ा कर दिखाए गए हैं। तो रिजल्ट्स आना ज़रूरी है, इन पूरी इन्वेस्टिगेशन उनके ऊपर बैठने के बाद इनके रिजल्ट्स आना ज़रूरी है, तब क्लियर पिक्चर देखने को मिलेगा कि जो प्रॉफिट अब तक ये दिखा रहे थे 300 करोड़ 400 करोड़, क्या ये वाकई में कर भी रहे थे कि नहीं। यहाँ पर अगर आप देखो the release last week ago sorry last week also stated that the Brightcom is looking to expand the presence in Europe and Middle East and Africa. मतलब इनको मतलब कहा था कि देखो ब्राइटकॉम जो है वो अपनी जो प्रेजेंस है वो बाहर इंडिया के बाहर भी करने वाला है, जिनमें यूरोपियन कंट्रीज है, मिडल ईस्ट है, Africa and even Asia Pacific markets है वहाँ पर भी। This is also said that it be in line with the company's vision to enhance the global footprint in the digital market and media industry. अब यहाँ पर भैया ट्रेडिंग ही नहीं हो पा रही है, ठीक है। यहाँ पर कई सारे लोगों का पैसा इसमें लगा हुआ है, ठीक है। बहुत बड़े जो इन्वेस्टर है जो शंकर शर्मा, उनका भी बहुत बड़ा पैसा यहाँ पर लगा हुआ है, फंसा हुआ है। कई और लोग हैं यहाँ पर जिनका पैसा यहाँ पर लगा हुआ है। यहाँ पर Brightcom Group currently has six lakh fifty thousand small share holders और those who have authorise share capital of less than two lakhs. तो देखा जाए तो भैया बहुत सारे इन्वेस्टर यहाँ पर ज़रूर है जिनका पैसा फंसा है, देखते हैं कि क्या होगा यहाँ पर। लेकिन जहाँ तक बात करें वॉल्यूम्स की, तो हालांकि मंडे ही ट्रेड होता है, 30 लाख के आसपास के शेयर तब ट्रेड होते नजर आए थे।
मार्केट कैप काफ़ी छोटा है, 1526 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। कंपनी को लेकर अगर बात करेंगे तो according to money control user surprise कि 100% लोग खरीदारी की बात कर रहे हैं यहाँ पर, 100% लोग। देखो जिस कंपनी की वजह से सेबी ईडी पड़ी हुई है, कंपनी ट्रेडिंग नहीं हो रही है, ठीक है, रिजल्ट्स कंपनी ने पिछले 3 क्वार्टर से पोस्ट नहीं करे, लेकिन फिर भी 100% यूज़र यहाँ पर बोल सकते हैं। लेकिन एनालिस्ट आपको हमेशा दूरी रह, मतलब दूर रहने की ही बात करेंगे यहाँ पर। और जहाँ तक बात करी जाए इनके वैल्यूएशन की, तो एक पी रेशियो है। ये देखने में अच्छा क्यों लग रहा है पता है, सस्ता क्यों लग रहा है? क्योंकि इन्होंने अपने क्वार्टरली रिजल्ट्स ही पब्लिश नहीं करे हैं। जो रिजल्ट्स इनके अब तक आते थे, जो प्रीवियस जो, जो इनके ऊपर जांच वगैरह बैठी उससे पहले के जो रिजल्ट्स थे वो 500 करोड़ के प्रॉफिट थे, 2800 करोड़ तक के रेवेन्यू थे, 2000 करोड़ तक के रेवेन्यू, 300 करोड़ तक के प्रॉफिट्स, नंबर बहुत अच्छे थे। लेकिन एलिगेशंस भी तो इनके ऊपर यही लगे हैं ना कि भैया नंबर्स को बढ़ा चढ़ा कर रिपोर्ट करा गया है। जब इनके आने वाले 3-4 क्वार्टर के जब नंबर्स आ जाएंगे ना इनके, तब पता चलेगा कि इनके प्रॉफिट जो 300-300 करोड़ के थे, पता चला कि नेगेटिव में भी चले जाए, या फिर पता चले कि भाई साहब वो बहुत कम भी रह जाए, रेवेन्यू भी बहुत कम रह जाए, तब जो पी रेशियो आपको एक का देखने को मिल रहा है तब वो फिर बढ़ के आपको बहुत हाई भी देखने को मिलेगा, या, या फिर अगर नेगेटिव में आ गया तो नेगेटिव में भी देखने को मिल जाएगा। तो ये दिक्कत यहाँ पर ज़रूर रहने वाली है। शेयर होल्डिंग के बारे में अगर देखें तो जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो 18.38% की है, लेकिन उनमें से तकरीबन 0.46% गिरवी भी है। अभी तो हालांकि जो सेबी है उन्होंने मना करा है इन्वेस्टर्स को, जो भी प्रमोटर्स है, इसके अलावा कुछ और इन्वेस्टर्स यहाँ पर जो है जिनको प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट के थ्रू भी शेयर्स मिले थे, उनको भी, भी मना करा कि भैया शेयर मत बेचे गए अपने एक भी, तो शेयर बेचने से तो उनको मना कर दिया गया है यहाँ पर, तो वो अपने शेयर यहाँ पर बेच नहीं पाएंगे। यहाँ पर अगर आप देखो तो एफ आई के ऊपर 10.70% का स्टेक है, काफ़ी बड़ी क्वांटिटी है उनके पास। 0.15% म्यूचुअल फंड के पास है, रिटेल और अदर्स के मिलाकर यहाँ पर 70.77 है, जिनमें से ज़्यादातर क्वांटिटी रिटेल इन्वेस्टर ही लेकर बैठा है यहाँ पर 41.69%। देखिए ओवरऑल अगर मैं बात करूँ Brightcom Group को लेकर तो ग्राफ सीधा है, नीचे की तरफ जा रहा है। इससे पहले भी इसने अटेम्प्ट करे हैं तेज़ी लाने के, तेज़ी दिखाने के, लेकिन हर बार वो वहाँ से गिरा है। तो भैया मैं भरोसा तो नहीं कर रहा हूँ इसकी दो ट्रेडिंग सेशन की तेज़ी पर मैं भरोसा नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। हालांकि किसी को खरीदारी करने के मौके भी नहीं मिलेंगे क्योंकि 5% का अपर सर्किट लग रहा है, तो यहाँ पर जब लोअर सर्किट लगना शुरू होगा तो लगातार नीचे ही जाएगा। आप ये देख रहे हो कि भाई साहब शेयर 117 118 का शेयर आज 7 पे मिल रहा है, लेकिन ये भी देखो साथ में कि ये शेयर 1-2 रुपये का भी था, ठीक है, 1-2 रुपये का शेयर भी था ये। तो यहाँ पर ग्राफ एक झटके में तेज़ी वाला आया और यही वो टाइम था जब प्रमोटर ने बहुत सारे शेयर्स बेचे भी थे, प्रमोटर ने बहुत शेयर बेचे थे इस, इस दौरान, और एलिगेशंस वो भी लगे हैं। बाद में लगातार गिरावट अभी हम देख रहे हैं, बीच बीच में अटेम्प्ट करा ज़रूर है लेकिन कोई उतनी बड़ी तेज़ी नहीं आई है। तो यहाँ पर मैं इतना ही कहूँगा कि दूर बैठो, तमाशा देखो, जल्दबाजी मत करना, ये मेरा मानना है, बाकी मर्जी आपकी है। कोई रिकमेंडेशन मेरी तरफ से यहाँ पर नहीं है बाई या सेल की। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। Brightcom Group के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.